जय हिंद किसान भाइयों, मैं अनिल कुमार जय हिंद नर्सरी में आपका स्वागत करता हूँ। आज हम जानेंगे CCRI Nagpur में नींबू वर्गीय फलों के पौधे हैं वो कैसे तैयार होते हैं। जैसे हम अगर बीज से नींबू तैयार करें तो कैसे करें और जो CCRI तैयार करता है वो कैसे करता है। तो ये एक रफ लेमन है जिस पे हम, जिस पर हम संतरा, मौसमी, माल्टा इत्यादि की ग्राफ्टिंग करते हैं और हम इसका बीज से पौधे कैसे तैयार करते हैं। सेम विधि से हम बीज से नींबू के पौधे भी तैयार करते हैं। तो अब हम इसको जानते हैं कि इसकी प्रक्रिया है। जैसे हम या तो रफ लेमन या नींबू या हम कोई भी जिसका हम बीज से पौधे तैयार कर रहे हैं नींबू वर्गीय में। किसान भाइयों, मातृ वृक्षों का चयन अत्यधिक आवश्यक है। हमें जिस पौधे से फल लेना है और जिसके बीज निकालने हैं उस पौधे की उम्र क्या है, फल की गुणवत्ता रोगों से मुक्त है या नहीं है, और उसका स्वस्थ प्रजनन क्षमता, निश्चल निश्चित फल धारकता, अच्छे गुणवत्ता युक्त फल तथा अधिक उपज देने वाली वैरायटियों का ही हम चयन करें और उसके बाद ही हम बीज एकत्रित करें। बीज एकत्रित करना बहुत आसान है। आप स्वस्थ जो हम फल ले रहे हैं, गिरा हुआ फल ना हो, उसमें संक्रमण की संभावना अधिक होती है। और कोशिश करें कि हम अच्छे फल लें जो पीले हो चुके हो प्राकृतिक रूप से, हम उनका ही चुनाव करें और फिर हम इस तरह उनको तोड़कर एकत्रित कर लें। और बीज निकालने के लिए हम उसको, ये देखिए, एक चाकू या किसी औजार की सहायता से उसको गोल घुमाते हैं फल को, जिससे उसका अंदर का जो बीज है वो कटे नहीं। और अब हम इनका बीज निकालेंगे और बीज निकालने के बाद इसके ग्रेडिंग करेंगे, यानी कि उसको हम साफ पानी से साफ करेंगे और जो कमज़ोर बीज हैं हम उनको अलग कर लेंगे। स्वस्थ बीजों को साफ पानी से धोकर हम उनको छाँव में सुखाएंगे और दो दिन छाँव में सुखाने के बाद हम उसको फंगिसाइड से ट्रीटमेंट करने के बाद के बाद हम उनको जो प्लास्टिक के ट्रे हैं उनमें लगाएंगे। उससे पहले हम मिट्टी का मिश्रण तैयार करेंगे। एक हिस्सा उर्वरक मिट्टी, बालू तथा निर्जीवीकृत घरेलू खाद का उपयोग प्लास्टिक ट्रे में बीज बोकर प्राथमिक पौधशाला के लिए तैयार किया जाता है। और मृदा का सूर्यकरण इससे पहले हम करते हैं, जिससे हम ट्रे भरते हैं या थैले भरते हैं। और इसमें क्या है कि नीचे हमें कंक्रीट या सख्त सतह होती है और उसके ऊपर हम पंद्रह इंच मोटी परत इन सभी मिश्रण की बिछाकर और उसको एक बार अच्छी तरह पानी में भिगोकर सौ माइक्रोन की पन्नी से उनको कवर कर देते हैं, जो पारदर्शी होती है। और उसका जो हम ये करते हैं अप्रैल मई में, और उसका तापमान 45 से 46 प्राकृतिक रूप से होता है और ये चौवन डिग्री हो जाता है, जिसमें अनावश्यक कीट है वो नष्ट हो जाते हैं। इसके बाद हम इन प्लास्टिक ट्रे में इस मिश्रण को भरते हैं और हम इसको प्राथमिक पौधशाला कहते हैं। पौधशाला में ट्रे का साइज़ है साठ चालीस बारह सेंटीमीटर आकार की हम ट्रे लेते हैं और इसमें करीब आठ दस इंच छिद्र कर लेते हैं और जो बीजों को वन से वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर और गहराई टू टू पॉइंट फाइव से थ्री सेंटीमीटर की दूरियों पर बीजों को लगाते हैं। प्राथमिक पौधशाला से जब हम द्वितीय पौधशाला में स्थानांतरण करते हैं तो उसके लिए चार से छः इंच ऊंचे पौधे तथा आठ से दस पत्तियाँ युक्त होने चाहिए, जिसको हम बारह इंच ऊंचे छः इंच चौड़े प्लास्टिक की थैलियों में ट्रांसफ़र करते हैं। और थैलियों में अतिरिक्त जल निकासी के लिए हम चार से आठ इसमें छिद्र कर देते हैं और जो इसमें मिट्टी होती है वो निर्जीवीकृत मृदा मिश्रण से भरकर ही हम इसका उपयोग करते हैं। हम इनको फिफ्टी परसेंट जो शेड नुमा है उसमें हम इनको रखते हैं और फिर ये करीब एक साल लगता है इनको बीज से और सेल करने में, जिनका हाइट करीब ढाई फीट हो जाता है, फिर ये किसानों को मिल जाती है। तो ये एक जानकारी थी, शायद आपको अच्छी लगी हो। और CCRI Nagpur की जो नर्सरी है वो पाँच स्टार प्राप्त नर्सरी है, जो कि एक अच्छा है और एकमात्र है अपने भारत देश की। तो किसान भाइयों, आप पौधे लें। धन्यवाद। जय हिंद।